दिखाई दे रहा होगा यह कंट्रोल्ड एरिया के अंदर है गाउं और इसमाइला गाउं में 800 नंबर दिया गया है नमस्कार साथियों आप सभी का एक बार फिर से सवाग था मारे चैनल पर आज आपको इस वीडियो के माद्यम से रोहतक जिले के सापला शहर का मास्टर प्लान समझाने वाड़े हैं तो आए स्क्रीन के और चलते हैं और समझते हैं मास्टर प्लान को का अब आपको हम स्क्रीन पर लेकर आ गए है फ्क्रीन पर आपको इमारे सामने चैनल और समय थी यह दिखा दिखा अकन happier कि यह द्राफ्त बता दू जो वर्तमान में मास्टर प्लान पास हुआ उससे कहीं ज्यादा बिन था पहले पुराने वाड़े मास्टर प्लान को समझते हैं उसके बाद नए मास्टर प्लान को देखते हैं यह है देख द्यान दीजिए आप लोग सापला अर्बन कॉंपलेक्स एक बार मैं थोड़ा समझा देता हूं यह आप लोग द्यान दीजिए यह वर्तमान का शहर आपको दिखाई दे रहा है सापला अगर जो नए वाड़ा प्लान होता है वह कहां तक होता सापला से रेलवे लाइन को क्रोश करने के बाद आप देखेंगे यहां प्द्यान से देखेंगे इस एरिया में कुछ पलान यहां पर होता और कुछ पलान थोड़ा आगे पीछे होता लेकिन देखो अब बाड़ा पलान कहा होता एक सेकंड्य मैप थोड़ा उपन पर वो कर रहें दो बार खोलते हैं एक सक्ड़न समय अब देखेंगे आप लोग यह मतलब विलेज की बात करें यहां पर थोड़ा नया बास गाउं तक यह प्लान जाता और एक बाइपास बनाया जाता पूरे करने के लिए दो जार एकिस का जो प्लान था उसके अनुशार लेकिन काफी चेंज कर दिया गया विलेज यहां पर आसंडा भी आपको दिखाई दे रहा होगा और जो पुराने वाड़ा प्लान होता और होदी के चैरो तरफ से क्रोश करता हुआ और केमपी के साथ साथ में मा प्लान के अनुशार मांड उठी में केवल यह एर्स्ट्रीप है और यहां पर साइबर सिटी साइबर सिटी मेडी सिटी मेडी सिटी ऐसा कुछ बढ़ना था लेकिन वह बायो साइंस सिटी भी यहां पर बढ़ना दिखाई जा रही है विलेज डाब दा कला गाउं के चैरो सावशकता नहीं है यह मैंने आपके जुरूरत अनुशार एक पार दिखाया कि मैं प्लान में चेंज कर दिया गया था दो ज़ारी किसका जो एप लान है यह ड्राफ पलान था लेकिन यह पास नहीं हो पाया धहन दैजिए और फिर आपको बारी किसे समझाते हैं सबसे पहले आप लोगों को द्यान से देखिए एक सेकंड आपी दिखाते हैं देखिए यहां से यह देखिए आप मैंने जहां से लाइन कर रहा हूं सापला अर्मन कॉंप्लेक्स आपको दिखाई दे रहा होगा यह सापला का एरिया है मतलब यह जो प्लान है सापला का है और यह फाइनल डेवलपमेंट प्लान देखिए यहां पर देखिए F.D.P. Final Development Plan 2030 for 10 controlled area of रोहतक and 26 controlled area of जजजर district under section 5 by 7 पंजाब शिडूल रोड एंड कंट्रोल एरिया रिजिस्टेशन एंड एंड रिजिस्टेश्टेश्ट डवलप्मेंट एक्ट 1963 पंजाब एक्ट 41 ओफ 1963 और सब सेक्शन 7 ऑफ 203 सी ओफ दे हर्याणा मुनिसिपल एक्ट उनिसोतियत्तर यह पूरी डिटेल है मतलब इसमें दस कंट्रोलड एरिया रोतके और 26 चशबश कंट्रोल एरिया जजजर जिले के पढ़ेंगे बनलब ये जो पलान है ये जजजर और रोतक के गाउंग पलान है आप सब से एले आप लोगों को पलान समझाना स्टार्ट करते हैं अब आप लोग ध्यान से देखना है इस प्लान को थोड़ा सा समझाते हैं एक सेकंड का मेरे को समय दीजी आप मैं थोड़ा इसको जूम कर देता हूं ताकि बारी किसी मैं आपको हर पॉइंट समझा सकूँ हम वर्तमान का जो रोहतक वाला रोड है मतलब वर्तमान में सापला से रोहतक जो रोड जा रहा है उस रोड से हम प्लान को स्टार्ट करने वाले हैं ध्यान दीजिए यहां पर आपको गाउं इसमाइला दिखाई दे रहा होगा यह कंट्रोल्ड एरिया के अंदर है गाउं और इसमाइला गाउं में 800 नंबर दिया गया है अगर हम मैप में जा और आ कि तरफा अंबन अब इसे अगे की तरह अपड़ते हैं तो यह यहां द्यान देजिए ठोड़ासा एक बार में नीचे करदेता हूं यह दूलेड़ा ड्रें आपको दिखाई देरी ओगी यह वाली यह दिखाई दिक हैं आपको यह जहां से ऑन भी ग्रीन इसमाइला गाउं के बिलकुल इस पॉइंट से ये बाइपास स्टार्ट होगा इसमाइला गाउं के पॉइंट से और ये बाइपास आगे तक चला जाएगा अभी देखिए देखिए ये वर्तमान का एनेच नाइन है यहां पर यहां से ये बाइपास बन जाएगा यहां से ब भी लाइन ड्रो कर रहा हूं और यह बेरी रोड को क्रोस करेगा बाइपास बेरी रोड को क्रोस करते हुए यह बाइपास आगे की तरफ बढ़ जाएगा ध्यान दीजी आप लोग आगे की तरफ बाइपास बढ़ रहा है लगातार अब एक चीज़ और आप लोगों को थोड ज़ए गाइपास चला जाता है दो ज़ए एक तो यहां से एनेच 334 भी जजजर की तरफ चला गया एक तो वह चला जाता और दूसरा भी चला जाता देखो अब मैं जहां से गरीन लाइन ड्रोकर रहा हूं न वो एनेच 373 कहीं है देखो यह वाड़ась इस अपनी उसी लाइन के साथ साते में चलते हैं जो हमने पहले की थिव यह देखीया आप लोग यह यह वाड़ी यह निया बाइपास है न क्ले राज मिल्कुल आशन रहां कि ऑंटरλαई पोहुच यहान से श्तार्ट हुआ यहां पर beri road के बिल्कुल नजदीक यह है नер 1334 B को और кरोस करेगा इस पॉइंट पर इस पोइंट पर पर करोइगा यहां से क्रोस करता हुआ आशनटा गाऊंश और सापला के मद्र से मतलेभ वरतमान का असनटा गाऊंश के सापला साइड से क्रोस करता हुआ, आग्गे की तरफ बढ़ता चला जाएगा, यहां पर द्यान दिजिए, एर स्ट्रीप हैलीपैड लिखा हुआ है, मांड ओठी गाउं में, बनेगा, जो इसे के अकोडिक परस्तावीत है, इस एर स्ट्रीप को क्रोस करता हुआ, मांड ओठी गाउं से, वाल रोड एनेच 10 तक भी चला गया इस परकार ये नया बाइपास मिलने वाड़ा है सापला क्षित्र को इस बाइपास से काफी फायदा मिलेगा वहानों को डाइवर्ट करने में और और भी कई परकार का फायदा इस बाइपास से मिलने वाड़ा है तो इस बाइपास को बारी किस प्रेक्ट नंपर शो रहा होगा आप मैप ले सकते हैं आपको और बारी किसे समझ में आ जाएगा हम आपकी स्वीदा के लिए ही मैप देने का काम करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलें अब थोड़ा मैं उपर की तरफ चलता हूं आप देखें आप लो दिखा लोगा देखा लिए लिखा आपको दिखेंगा सेक्टर बीज यह लिखा सेक्टर बीज डवलब किया जाएगा मतलब यह जो नया वरतमान से जहां से जाते हैं तो यह जो रोड हैस के साथ में सेक्टर बीस डवलपों का जहां पर 720 और 730 नंबर दिया गया है 720 और 30 के अगर बात करें तो 720 और 730 नंबर में पार्क्स और ग्रीन बेल्ट गार्डन और अधर रिक्रेशनल यूज रिक्रेशनल यूज को समझ गया हुए ना अन्ना मनवरणजक चीज़े जैसे वाटर पार्क्स वाटर सलाइड ऐसी चीज़े यहां पर आने वाली हैं यह जो मैंने ग्रीन श्यों किया इस प सेक्टर 20 के साथ मतलब इसमाइला गाओं के विलकुष हटे एरिया में सेक्टर 20 बनेगा जहां पर भी यहीं होगा वाटर पर्क्स ग्रीन बेल्ट और अधर रिक्रेशनल यूज और साथ में यहां पर 610 से लेकर 640 नंबर तक दिया हुआ है मतलब इसको अगर देखें तो 6 610, 620, 630 और 640 में मीनी सेक्टरेट, जुडेशनल कंपलेक्स, रेल, पुलिस यार्ड, एजुकेशनल, कल्सरल, रिलिजिस इंस्टिटूट यह सभी चीजे बढ़ाई जाएंगी और नोन कमर्शियल यूज के लिए प्रियोग किया जाएगा यह सेक्टर इसी सेक्टर का जो एरिया वर्तमान का यह आपको दिखाई दे रहे ना यह देखो यह जो मैं भी लाइन की ड्रो करने वाड़ा हूं यह है नहीं 334 भी जो नया बड़ा है जजजर से लेकर सोनी पत्तक तो सापला को के मद्द से जा रहा है इसके बिलकुल साथ में और वर्तमान का जो दे रहा है और यह नए वाड़ा एनेच जो बाहर से बाइपास करके सापला को बनाया गया है अब इस बाइपास के मद्द द्यान दीजी आप लोग यह पॉइंट काफी खास होने वाड़ा है यह वाड़ा पॉइंट भी यह वाड़ा पॉइंट यहां पर एनेच 334 भी का और जो वर्तमान का रोड है जहां पर यह मिल रहे हैं तीनों रोड एक बाद सापला सेर के अंदर शार आ रहा है एक सापला सेर को डाइवर्ट करते हुए आ रहा है और तीसरा एनेच 334 भी इनिके साथ में सेक्टर 22 बनाया जाएगा सेक्टर 22 भी अदर रीक्रेशनल 34 भी का जो एरिया है इसके साथ में सेक्टर 4 डवलप किया जाएगा सेक्टर 4 के साथ में 100 नंबर भी ड़ला हुआ है मतलब यहां आवाच यह सेक्टर के रुप में कुछ अध्यक इस एरिये को डवलप किया जाएगा इसी के बिल्कुल साथ में सेक्टर 19 भी डवलप होगा सेक्टर 19 में 706 नमबर और कुछ में 1000 नमबर दिया गया कुछ कर्षी होगा भूमी है और 706 नमबर के अगर बात करें तो यहाँ पर जैसे अधर पार्क इत्यादी ग्रीन बेल्ट इत्यादी के लिए रखा गया है इससे नीचे चलते हैं वो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए यह एरिया यह कौण सा एरिया आसंडा गाओं में आपने कभी ध्यान से देखा होगा तो यहाँ पर वर्तमान में ग्रीड सबस्टेशन है आसंडा गाओं के एरिया में जो ग्रीड सबस्टेशन है वहर जो नया बाई-पास से निकलेगा उसके बिल्कुल साथ से निकलेगा और इस एरिया में ही इसके grid सबस्टेशन के बिल्कुल पिछे sector ते इसको develop किया जाएगा जो पूरा का पूरा आवाशिय सेक्टर होने वाड़ा है मतलब residential सेक्टर होने वाड़ा है इसके साथ में बात करें जो man road वर्तमान में आसंडा गाउं से सापला को आते हैं तो पुराने वाड़ा रोड़ा इस पर 210-220 नंबर भी दिया गया है 210-220 नंबर के अगर बात करें तो 210-220 नंबर में आप देख सकते हैं 210 नंबर retail trade और 220 नंबर wholesale trade के लिए यहां पर रखा गया है इससे आगे map को समझते हैं आप थोड़ा नीचे चलते हैं इसी से मतलब खेड़ी आप पहले इस वहीं पर पूंचते हैं एक मिनिट का समय दीजी मेरे को मतलब आम वहीं पहुंच गए बिलकुल इसी area में जो हाँ देखिए आसंडा गाउं आसंडा गाउं से बाइपास को करोज करने के बाद सेक्टर 220 नंबर भी यहां पर दिया गया है मतलब गड़ी सापला के आसपास के एरिया में सेक्टर 17 को डवलप किया जाएगा गड़ी सापला के चारो साइड का एरिया मैं लाइन खीच के दिखा जाता हूं कि सेरिया में सेक्टर 17 डवलप होगा यह देखी आप लोग यह सेक्टर 17 डवलप होगा गड़ी सापला के चारो साइड बीच में आप देख सकते गड़ी सापला यहां पर लिखा हुआ है मतलब जिसे वरतमान में छोटूराम नगर भी कहा जाता है चोद 210 के अगर बात करें देखिए द्यान दीजिए आप देख सकते हैं 210 रिटेल ट्रेड वोल्सेल ट्रेड के लिए मैं रोड वाड़ा एरिया रहेगा 510 जो है utility waterworks के लिए disposal grease station के लिए एरिया रहने वाड़ा है और जो point थे और जो कुछ खास point थे इसमें उन points को देखके तो यहां पर 720 नंबर है 710 नंबर है 420 नंबर भी है यह आप समझ गए होंगे कोण सा एरिया मैं बताने वाड़ा हूं यह बिल्कुल इससे सटा हुआ एरिया आपको दिखाई दे रहा होगा अब चलते हैं वापिस उसी point पर जहां से हमने स्टार्ट किया था द्यान दीजी आप लोग अब आते हैं सेक्टर कोण से की बात करें सेक्टर अब इस गड़ी सापला को क्रोश करते हुए सेक्टर सोडा को डवलप किया जाएगा जो बिल्कुल जो वर्तमान में नहर है उसके और जो नया बाइपास निकलेगा उनके मत दोगा सेक्टर सोडा यहां पर और सेक्टर 24 गड़ी सापला चे मतलब रोहोद की सेक्टर 25 डवलप किया जाएगा जो साफला का सेक्टर 26 भी यहीं पर डवलप किया जाएगा यहां भी बाइपास के बिल्कुल साथ में होगा अब इन से थोड़ा आगे यह रोहोद के नजदीक हम पूंच गए है अब रोहोद गाउं से पिछे का एरिया मतलब रोहोद गा बिल्कुल पास में रोहोद से मतलब सापला की साइड जाते है तो बनाया जाएगा रोहोद से सापला और इस साइड में बात करें तो टोल प्रोफेशनल सिनेमा एटी सी रेस्टूरेंट मोटल ओफिसीज बैंक यह सभी चीज़े लगबगी में से यहां पर सिटी सेंटर में आने वाली हैं सिटी सेंटर में यहीं चीज़े मैन रोपक हर एक मैप के अंदर आती हैं अब रोफद गाउं से थोड़ा ऊपर की तरफ चलते हैं कि यह रोफद आप ने चैन आपको दिखाई दिया रहा नहां पर नहां प्रेंच टैन मतलब रोफद गाउं से जब बिल्कुल यहां पर रोहोद गाउं टोल के आसपास का जो एरिया है जहां से ये टोल का एरिया है लगबगी ये टोल का एरिया है टोल से दहकोरा साइड में सेक्टर आठ को डवलप किया जाएगा चैर सो दस और चैर सो बीस नंबर यहां पर दिये गए हैं चर्षो दस और चर्षो बीस की बात करें तो देखें आप रेलवे आड में तो रेलवे लाइन से चटा है ना तो ट्रांसपोर्ट नगर के रूप में इस एरिया को डवलप किया जाएगा इसी सेक्टर के आठ के साथ में सेक्टर नाइन होगा जो रोहोद गाउं से बिल्कु यह पूरा का पूरा मतलब इंडिस्ट्रियल सेक्टर होने वाला है रोहोद गाउं में या पर वर्तमान में भी फैक्ट्रियां है और इसी के साथ में आप बात करते हैं थोड़ा अपूजिट साइड उपर की साइड से पहले एक बार मांड उठी तक आ जाते हैं मांड उठ प्रवाद करें तो 720 नंबर आपको दिखा देते हैं 720 नंबर पार्क्स के लिए यहां पर रखा गया है इसी के बिल्कुल साथ में सेक्टर 28 भी डवलप किया जाएगा यह पी पूरा वासी से से सापला के अंदर ही सारा का सारा सेक्टर डवलप होगा सेक्टर 39 भी यहां पर एरिया में 610, 620, 630 और 640 नंबर यहां पर दिया गया है 610, 620, 630 और 640 यहां पर देखिए 610 भी आप इसे वीडियो रोकर देख सकते हैं यहां पर क्या क्या हैगा इस सेक्टर के अंदर अमांड उठी गाओं कहां गया एक सेकंड अब लिखाते हैं आपको देखिए वर् मांड ऊठी गाओं के अंंदर आएगा कुछ अथ तक और सेक्टर 29 सेक्टर 28 सेक्टर 28 के साथ शाकican 27 का सेक्टर 27 का अरिया मांड ऊठी गाओं में आने वडाह हैох तो मान उठी गाओं देखिए ये मान उठी गाओं का एरिया है इसके चारों साइड का शाथ बतलब जो वर्तमान में जहां गाओं बसा हुआ इसके साइड का लगव अगए एरिया एक्री किल्शर जोन दिखाया गया ano इसी के बिल्कुल साइड में एयर पूजिट साइड में चलते हैं यह जो देखो विलेज रोज से एनेच नाइन यह आ गया एनेच नाइन को क्रोश करते हुए अब आगे की तरफ चलते यह देखो यह द्यान दीजिए आप सोचने का बला क्या रेलेवे लाइन है वर्तमान से रोहतक वाड़ी रेलेवे लाइन है इस रेलेवे लाइन को क्रोश करके भी कुछ सेक्टर बनाए जाएंगे तो सेक्टरों की बात करते हैं अभी एक सेकंड का और समय देखो अब यह देखो केमपी आसोदा जहां पर वर्तमान बनाया आसोदा गाउं वाड़ा रोड यहीं से क्रोश करता हुए इसे थोड़ दे गया होगा कहा पर है इंदुस्तान पेट्रोलियम हाँ देखे यह है यह यह द्यान दीजिए यह केमपी का जोइंट है जांसे आसोदा चोक्य और केमपी आपस में जुड़ जाते हैं और यहीं से यहां पर पुलिस टेशन प्रोपोज्ट पुलिस टेशन अब लिखा इंदुस्तान पेट्रोलियम यहां पर वर्तमान में बढ़ा हुआ है और इससे थोड़ा आगे चलते हैं आसोदा गाउं की तरफ यह रोड चलागा आसोदा गाउं से केमपी के अपोजिट साइड मतलब आसोदा गाउं से एक से आप इस साइड में आएंगे मतलब वर्तमा होने वाड़े हैं सेक्टर 230 आप आपको दिखाते हैं इन सेक्टरों के अंदर क्या आएगा तो यहां पर एक सेकंड कहां गया 230 नंबर सेक्टर में 230 नंबर दिखाया गया है 230 के अगर बात करें तो वेर आउसिंग ए स्टोरेज के लिए railway station के साथ साथ में आपोजिट सेखोः एह इस साइड से अब यहां पर सेक्टर 35 और सेक्टर 32 को कर डेवलप के जाएगा इनी के बिल्कुल साथ साथ में दोनों तरफ से एक साइड में KP होगा और दूसरी साइड में एक रोड निकारा जाएगा जिसमें सेक्टर 35 को डवलोप के यहां पर यह दोनों सेक्टर 100 नम्बर दिये गए हैं मतलब यहां आवाज यह सेक्टर मांड उठी से जशोर खेड़ी साइड में रेलवे लाइन को क्रोस करने के बाद बनाए जाएंगे यह पूरे आवाज से सेक्टर होंगे इनमें कुछ जमीन आसोदा गाउं की भी है अब दियान दीजिए आप लोग आसोदा गाउं से के एरिया या सोदा गाउं के कुछ जमीन पड़ती है यहां से आगे की तरफ जब आप बढ़ेंगे तो आप लोग ध्यान देंगे तो यहां पर गाउं जसोर खेड़ी आ जता है जिसमें सेक्टर 34 सेक्टर जो वर्तमान में नुकलियर एनरजी सेंटर बना हुआ है जसोर खेड़ी गाउं के अंदर इसके बिल्कुल साथ में 610 से लेकर 640 नमबर दिया गया है 610 से लेकर 440 के अगर बात करें तो आपको अभी दिखाते हैं कि आने वाड़ा इस एरिया में 610 से लेकर 640 मिनी सेकेटरेट एजूकेशनल कल्चरल मेडिकल इंस्टिटूट थेटर ओपर ऐसी सुविदाई यहां पर जो वर्तमान में यहां पर बढ़ा हुआ है आप अब इससे थोड़ा उपर की तरफ बढ़ते हैं यह आप द्यान देंगे तो नुकलियर एनर्जी का ही हिस्सा है यह भी नुकलियर एनर्जी का ही हिस्सा है यहां पर सेक्टर 34 गाउं जसोर खेड़ी के 33 और 34 आएगा 34 गाउं जसोर खेड़ी के चारो साइड़ी के एरिया में आने वाड़ा है 34 थरी सेक्टर 33 सेक्टर इसमें यह चीज़े बनाए जाएंगी यहां पर थेटर ओपेरा अधर रिक्रेशनल यूज एजी और यह वर्तमान में ड्रेन है जो परमाणू उर्जा सेंतर के अंदर से करोश करती हुई जाती है इस ड्रेन के और जो NCR कैनल नहर जो लवारड़ी गाओं और जसोर खेड़ी के मद्द है इन के मद्द में सेक्टर 34 को डेवलप किया जाएगा सेक्टर 34 610 से लेकर 640 तक की यहां पर जंगय दी गई है 610 से लेकर 4 इसके अगर बात करें तो आप लोगों को मैं बता देता हूं 610 से लेकर 4 इस तक मैंने आपको दोबारा दिखा रहा हूं मैं यहीं चीज़े यहां पर आने वारी है अब इस मैप में थोड़ा उपर की तरफ और चलते हैं अब दिशोर खेड़ी गाओं के बात क जाएगा पुलिस स्टेशन भी जसूर खेड़ी गाओं के अरिया में दिखाया गया है और दैकोरा गाओं से रोध की तरफ जब जाते हैं तो सेक्टर 37 आसोदा साइड में डवलप किया जाएगा जिसमें 510 से लेकर 540 नंबर दिये गए हैं 510 से 540 के अगर बात करें तो आ एक सेक्टर 38 इसी के साथ में अगजा पर 700 नंबर दिया गया है 700 नंबर की अगर अगर आम बात करें तो 700 नंबर मैं आपको दिखा देता हूं 700 में क्या आने वाड़ा है 700 नंबर की बात करें दैकोरा से रोहदवाड़े रोड़ पर open space के लिए इन चीजों के लिए यहां प परियोग किया जा सकता है अब चलते हैं थोड़ा रोहद से नयबास की साइड में देखिए इस साइड से एक नया बाइपास भी निकला नयबास वाड़ा जो आपको रोड़ दिखाई दे रहे ना नयबास की भी काफी जमीन इनी सेक्टरों के अंदर आने वाड़ी है आप देख सकते हैं नयबास गाउं बिल्कुल सट गया है सेक्टर से नयबास गाउं के पास सेक्टर दो को डवलप किया जाएगा जहां पर पूरा आवास यह सेक्टर होगा नयबास गाउं से दहकोरा साइड वाले रोड़ पर मतलब यह नया बास गाउं है इस साइड में सापल तो मैं पहले आपको जूम करके पूरा मैप दिखा देता हूं आपने पूरा मैप बारी किसी समझ लिया वा किसी को मैप से तो निचे नम पर शोर है उस पर आप मैप जोड़ सकते हैं और दिल्ली स्टेट से सापला मस्टर प्लान के एरिया को जोड़ा जाएगा सीध्य तोर आप इसे बारी किसी से देख सकते हैं किसी को मैप से तो मैप मिल जाएगा आपको फाइल दिखाता हूं फाइल को आप जूम करके पढ़ सकते हैं अब आप लोगों के सामने ये गजट नोटिफिकेशन सापला मास्टर प्लान का शो हो रहा होगा आप इसे वीडियो को रोक कर भी पढ़ सकते हैं आपको जल्दी जल्दी दिखाएं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंभी किचने का हमारा कोई परपज नहीं है आप इस वीडियो इसके मादम से गाओं के नाम देख सकते हैं गाओं के कितनी भूमी इसके अंदर गई है कोण कोण से मंदिर यहां पर आते हैं इसके साथ कहां कहां तक कैसे इस एरिया को बनाया जागा पूरी वीडियो को आप रोक कर बारी किसे नोटिफिकेशन को सकते हैं यहां पर खोनगों से बस्तिया वरतमान में हैं सापला-Gaddy सापला जब्ला-Road जोस्थ-खेड़ी-घ्डि- जोस्थ- चारिवल की भागिदारी आब точки-पर निगाओं की लिखए है और यहांकर लेकर सापला माश्टर प्लान के गाउं की और सहरों की जोड़ करके तो आप लोगे इसको द्धान से समझ सकते हैं बारी किसे एक सेकंड थोड़ा ज्यादा आगे सले गए हम मैं आपको थोड़ा एक सेकंड देखिए आप द्धान से इने रोक कर समझ सकते हैं कौन सा रोड कितना बड़ा होगा इसके साथ में कितनी गरिन वेल्ट होगी कौन सा रोड कहां तक जाएगा आप इसे बारी किसे रोक कर समझ सकते हैं यह गजट नोटिफिकेशन ज्यादा पुराणा नहीं है अभी कुछ दिन पहले ही यह नोटिफिकेशन आमें प्राप्त हुआ था तो कुछ लोगों के बार-बार डेबांड ठी कि आप वो फाइल भी दिखाएं कि जिस फाइल के माद दम से पूरा गजट नोटिफिकेशन त भली बाती और बारिक तरीके से समझ सकते हैं जिससे आपकी काफी ज्यादा मदद हम कर पाएंगे यह पूरी फाइल आपके सामने है अभी इन्हें रोक कर आप पड़ सकते हैं क्योंकि ज्यादा बड़ा समय हो जाएगा आप देख सकते हैं किसी को मैप चीए तो मैप नीच आप देख सकते हैं परिवेन के लिए दूरुदर्शन भर एक चीजों की डिटेल इसके अंदर होती है कि कहां पर क्या आने वाड़ा है कैसे क्या होगा पूरी डिटेल बिलकुल आपके सामने आपको दिखाई देरी होगी यह गजट नोटिफिकेशन हर्याना सरकार दवार आपको खुद समझेंगे तब आपको खुद समझेंगे तब आपको समझानेगी और एक चीज़ और हमें जरूर कमेंट करके बताएं कि आपको हमारे किया गया काम कैसा लगा आप देख सकते हैं यह इस से आगया अंगरेज जी में स्टार्ट हो जाएगा अमने इंदी तक का आपको दिखा दिया अंगरेज जी कोई जुरूर तो नहीं पड़ती आप देख सकते हैं एसन रोए अपर मुखह सचीव हरियाना सरकार शहरी निकाए स्थाने निकाए वी बाग और साथ में अपुरू कुमार परदान सचीव हरियाना सरकार नगरवगराम आयोजनवी बाग दवारा इसको पास किया गया और यह पबलिक के लिए यूज के है हमारे चनल को सब्सक्राइब करने का कम जरूर किजिए